बिसमिल्लावर्यमार्यमार्यम कैसे हैं आप लो रटना नहीं है समझना है अपलोड्स ओन रिक्वेस्ट नमबर सिक्स की तरफ आ गया है जैसे के पहली बता दिया था रिक्वेस्ट नमबर फायर में शम्रे जहमत की तवील लिस्टे चल रही हैं अब इनका क्या करें बाई इनको मता जयता हूंग अगली लिक्वेस्ट ऑजम डीप्लेशन ऑजोन डेफिंशन का मतलब एगा मोनidents जॉट हो जाना, घायंब होना लेयर का में और उथों तॉपिक है फिर स्भेफेक्ट how using by bat próximि आस्यायद कि आप्राइब तॉपिक नहीं हैahu आधिक्ण है पलने फिर समय कि जिताइल ते । तॉपिक है रही कि अनके के'll will बलके यह बतायता हूँ यह आपकी अर्थ है ठीक है और यह आप उपर खड़े वें इसके माफ कर दीजिए अगर आपको कुछ अच्छा ना बनाया हो तो और फिर आप यहां से एक एर लिफ्ट के जरी उपर चले जातने जहाज में यहां आ जातने और उसके बाद फिर आप बिल्कुल आपके अड्मॉसफियर का तकरीब अन्ड तुने वाला हुता है यहां पर आपको नजर तो नहीं आती है। सेसे कवरिंग पूरी अर्थ के गर्ड़ कवरिंग हमारी अर्थ तो ओवलिंग शेप है तो अब इस पर तो बना नहीं सकता जैसे सपोस करें कैसे पूरी अर्थ के गिर्थ एक इन्विजिबल कवरिंग है लेयर मौजूद है ठीक है कौन सी गैस की मौजूद है वो अजान गैस की इसका फॉर्मूला है O2 O3 इसका फॉर्मूला है यह आप देखते हैं ठीक है अब आप सोच रहे हैं यहाँ पर खड़े कि इतने ओवर्ण लेयर जो यहाँ बनी हुई है यह कर कह रही है यह बताता है हमारी जो sunlight है जो आ रही है यह तो आपको पता होगा कि विब गयोर इस टोब कहते हैं विब गयोर विब गयोर पता है न इससे बनता है वाइलेट इससे इंडिगो और इससे क्या बनता है ब्लू और इससे ग्रीन और इससे येलो और इससे और इंज कितने हो गए विब जी वाइ ओ और इससे रेड ये क्या है ये रेंबो कलर्स है आपकी सनलाइट को अगर मैं प्रिजम से टच करता हूं प्रिजम में से सनलाइट गुजरतने तो आप देखें ये सेविन कलर्स आपको नजर आते हैं आपकर क्या हो है ना छोटी क्लासेज में एक्सपेरिमेंट प्रिजम लेकि जो है वो सनलाइट के आगे रखा तो सेविन कलर्स आपको नजर आने लगे तो सिर्फ सेविन कलर्स ही नहीं होते हैं याद रहे दो ऐसे कलर्स होते हैं उंको कलर्स कहने थीक नहीं दो ऐसी रहे होती हैं जो के इन्विजिबल होती हैं आपको नजर नहीं आती हैं वो दो कौन सी हैं टोटल 9 होती हैं 7 YEAR हो गई और दो वो invisible total 9 हो गई यह कौन सी हैं दो जो invisible हैं इन में से एक जो है हमारे पास ultra violet उसका नाम है ultra violet और दूसरी है हमारे पास infrared infrared यह दोनों rays जो है वो invisible है इन में से यह जो ultra violet है यह हमारे लिए dangerous है ultra violet इससे हमें skin cancer हो सकता है skin cancer हो सकता है अब क्या करें इस ultra violet को रुकना चाहिए हमारे पास जमीन पर यह light जो आ रही है यह seven lights का मजमुआ है नहीं बलके nine lights का मजमुआ है ठीक है आपकी सहूलत के लिए light word इस्तमाल कर रहा हूं यह गलत है तो आप easily समय लिए seven lights यह nine lights का मजमुआ है sun light हमारी साथ आपको नजर आती है दो आपको नजर नहीं आती है उनमें से एक जो ultra violet है वो वो बहुत dangerous है उससे आपको क्या हो सकता है उससे आपको skin cancer हो सकता है तो अल्लत आला ने उसके लिए क्या किया है अर्थ के गिर्ड उसकी protection के लिए एक layer को छोड़ दिया है ozone gas जिसको हम कहते है O3 यह क्या करती है protect करती है रोक लेती है किस चीज को ultra violet radiation को ultra violet radiation को यह रोक लेती है बाकियों को आने देती है तो बाकी light हमारे पास आ जाती है और ozone gas sunlight को filter करके इस में से ultra violet rays को रोक के बाकी light जमीन पर हमारे पास आने देती है हमारे पास आ जाती है बाकी light और जो हम मज़े से उस sunlight को enjoy करते हैं सिर्फ UV लिख रहा हूं UV यह ultra violet जो है यह उपर ही रह जाती है यह इसी ozone gas की बाय से रहती है इस तरह से हम जो है वो skin diseases जो है उनसे बचे हुए है मैटा दूँ यह note कर लिया ठीक है तो ozone gas का भी पता चल गया इसका chemical formula भी पता चल गया light cake colors का भी पता चल गया और हमें यह भी पता चल गया कि यह ozone layer जो है वो कर क्या रही है हमें ultra wallet radiation से बचा रही है उनको रोक रही है अब हमें यह देखना है कि यह नोट्स में डाल लीजिए इस्ट्रेटो इसफेर में ये मौजूद है ये अपर एट्मोस्फेर में पर्पस भी इसका समझ में आगी है प्रोटेक्शन है अल्ट्रा वाइलेट एडिशन कैसे प्रोटेक्ट करेगी? इसका प्रॉसेस क्या है? जिसका प्रोसेस है भई कि ये जो O3 के साथ जब अल्ट्रा वालेट रेज इसको हिट करेगी तो क्या होगा ये O3 जो है O पिलस O2 में कनवार्ट हो जाएगी यानि कि आपको पता होना चाहिए O3 जो है वो O और O2 में कनवार्ट हो जाएगी O2 जो है वो भी गैस है इसके साथ छोटा सा जी लिख रहा हूँ ये मॉलिकुलर फॉर्म में और ये O जो है ये भी गैस है ऑक्सिजन गैस ये अटॉमिक फॉर्म में तो इसने इसको पर रोक लिया आगे नहीं जाने दिया ठीक है अब यहां पर प्रोसेस भी आपको समझ में आगे थोड़ी देर बात क्या होगा यही ऑक्सिजन का एक एक एटम दुबारा ऑक्सिजन के मॉलिकुल से मिल के दुबारा O3 बना लेगा दुबारा यह हो क्योंकि आप कह सकते हैं किसर चलें यह तो हो गया अल्ट्रा वालेट रेज आई इससे टक्राई खतम हो गई और इसको भी तोड़ दिया इसने O और O2 में तो इस तरह से तो धीरे धीरे यह O3 खतम होता चला जागा क्योंकि O3 से बन क्या रहा है O & O2 तो इसको खतम हो जाना चाहिए नई भे यह दुबारा कंबाइन होके यह बन जाएगी ठीक हो गया अच्छा उसके बाद चलते है इसको डिटेक्ट कब किया गया यह मिटा दूँ ठीक हो इसको डिटेक्ट कब किया गया डिटेक्ट का मतलब कब पता लगाई है कि डैमेज हो रही डैमेज हो रहा है इसका किसका 1970 में जाके ये बात पता चली कि ओजो लेयर जो है वो डैमेज हो रही है ठीके भी और इसको कौन डैमेज कर रहा है CFC's कमपाउंड हैं ये जो के कुछ हमारी जमीन पर ये कमपाउंड बन रहे है CFC's, इनके फुल वर्ट क्या है किलोरो फिलोरो कार्बन किलोरो, फिलोरो, कार्बन CFC's इनको और फ्रैम में कहा जाए यनि कि कमपाउंड एक नहीं है CFC's पहले बता दूँ आप ये एक लिस्ट है, बहुत सारे किसम के कमपाउंड है इनको कलेक्टिवली जो है वो CFC's कहा जाता है ये वो कमपाउंड है और इनमें क्या मौझूद है इनमें किलोरो, फिलोरो यानि किलोरीन मौझूद है फिलोरीन मौझूद है और कार्बन मौझूद है फिलोरीन को नुकसान पहुचा रहे हैं, है ये, समझा गई बात, कैसे पहुचा रहे हैं, ये बताता हूं आपको, मिटा दू, मिटा दू, तो हमने प्रॉसस देखा क्या, कि अल्टर वालेट रेडियेशन जो आ रही हैं, वो O3 से टकरा रही हैं, ना के O से, और ना ही O2 से, किस से टकरा रही हैं वो आके, O3 से, बस ठीक है, रस्ता तो रुक गया है ना उनका, अब यहां पर क्या है, एर में जाने के बात, CFC जैसे के उपर जाती है, और O3 के साथ रियक्ट करती है, क्लोरीन, यह वो कंपाउंड्स हैं, जो के हम इस्तमाल कर रहे हैं, किन में इस्तमाल हो रहा है, यह अब नहीं हो रहा है, यह आपके रैफरिजरेटर्स वगरह में, ऐरो सोल्स में, बहुत सारे आपके आइटम्स से घरे लू और इसके अलावा फैक्टरीज में, आफिसस में इस्तमाल होने वाले बहुत सारे आइटम्स, जैसे के रैफरिजरेशन खास तोर पर, जिसमें रैफरिजरेटर आ जाता है, आपका फरिज आ जाता है, एसी आ जाता है, यह सारी चीज़ें जो कूलिंग प्रॉसेस के लिए उन में यह CFC का इस्तमाल किया जाता है, लेट नैंटीज सेविटीज के बाद जिभी डिटेक्ट हुआ, जीरे जीरे इसको फिर रेप्लेश किया गया, इसको खत्म किया गया और आब यह रैफरिजरेटर वगरा में कहीं भी जो है, यह CFC का का इस्तमाल नहीं होता, बैन है ही ठेगे क्योंकि इसकी की वाज़े प्रोड्यूस हो रही है और यही क्लोरीप उपर जा रही है हुआ हो यहीं यहां से कौ जा रहा है यह क्लोरीपिकर यहां यह कडि तो देता है इसको हम देखते हैं, C-L-O, C-L-O, और O-2, C-L-O, यह compound बनेगा, और oxygen gas का molecule बनेगा, oxygen gas का molecule बनेगा, अच्छा ठीक है, यह chain reaction है, chain reaction कौन सा होता है, chain reaction होता है, unstoppable, जो रुपता नहीं है, एक के बाद दूसरा होता है, तीसरा होता है, चौथा होता है, पांच वा होता है, continuously यह चलता रहता है, कैसे, कि यह जो भी इसके साथ attach हुआ है, एक chlorine का atom, यह थोड़ी दर बाद इससे अलग हो जाएगा, दुबारा, और फिर जाएके किसी दूसरे ओतरी के molecule के साथ react करेगा, और उसको भी तोड़ देगा, तोड़ देगा, तोड़ देगा, अब मुझे यह बताईए है, कि वो जो हमारे पास वो अल्ट्रा वालेट रेडियेशन ता रही है, सनलाइट से, यह, यूवी, अल्ट्रा वालेट रेडियेशन, वो आके O3 से टकराएंगी ना, O3 तो है ही नहीं, किलोरीन भाई ने जो है, वो सारे O3 दीरे दीरे डेस्ट्रॉइ कर दिये, एक किलोरीन का एटम जो है, वो, देखें आप कितने O3 के एटम मॉलिक्यूस को डेस्ट्रॉइ कर रहा है, कितने O3 के मॉलिक्यूस को वो तोड़ रहा, तो यह अगर इसी तरह त अगर खत्म हो जायेंगे तो अल्टरोफल ट्रीशन्स को कौन रोक हैं अल्टरोफल ट्रीशन्स हमारे पास आएंगी हम सनलाइट में बेच्छा होंगे हमारी स nation शैस ट्राइक करेंगी और हमारीز स्किन अलग ना करें इसकें कैंसर हो सकता इससे समझना रही है यह बाद तो बद्धा लेट नाइंटीज में इसको देखा गया और उसके बाद फिर क्या इसके एफेक्स में लिख दू विए साथ साथ ये नोट्स भी बना रहा है मिटा दू, मिटा देशा नोट कर लिए साथ साथ इसके आपके नोट्स भी बन रहा है इसके एफेक्ट्स भी नोट्ट कर लीजे इसके एफेक्ट्स क्या क्या है ठीक है एक तो इसकिन कैंसर है दूसरे जो है वो मािक्र ऑर्गνηंग माइक्र ऑर्गनिंग और इसका है गलोबल वार्मिंग का जी गलोबल गलोबल वार्मिंग अलट्रो वाले ट्रेस क्या कर रही है Skin Cancer के वजवात है, Micro Organisms जो हमार एड़ गिर्द है यानिके वो Organisms, वो Living Things जिनको हम Micro Scope के जरीए देखते हैं यह Ultra Wallet Radiation उनको भी खतम कर देती हैं आप कहेंगे सार जर्म्स मर गए तो बड़ी इच्छी बात हो गई बैक्टिरिया भी मर जाएंगे, वाइरस भी मर जाएंगे तो हम तो बीमारी नहीं होंगे, यह तो अच्छी चीज है, कोई चलो आने दो नहीं भई, बहुत सारे ऐसे Micro Organisms जो आप लोगों के फायदे के लिए हैं अब यह तो बायो टेक्नलोजी का टॉपिक है, इसको फिर कभी डिसकस करेंगे इसके अलावा Global Warming क्या है? आपकी अर्थ का टेम्परेचर जो है वह ग्रेजूली बढ़ता जा रहा है जी, इंक्रीज हो रहा है, तो टेम्परेचर जब इंक्रीज होगा तो उससे क्या होगा? जो mountains है, उन पे क्या है? आइस है, वो क्या होगी? वो melt होगी, पिगलेगी, melt होगी तो क्या होगा? फ्लर्ट से लाव आएंगे, ग्लोबल वार्मिंग हमारा टॉपिक नहीं है, सिर्फ भलकदा समझा रहा हूँ आपको, अगर आपके आर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा तो इससे नुक्सानात कहके होंगी, ठीक है भी, और मेरे खाल में इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ठी श्राइब का क्या है, अधियो स भी, पोला समIST-बश भी नहीं है, थेसमे वावेगा बटूबल रहा हूँ